C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर अस्सी, Sabaq ग्यारह, Mobile Phone.
बच्चे अक्सर एक खेल खेलते हैं। लंबे से धागे के दोनों सिरों पर दो चौंगे जोड़ दिए जाते हैं। ये चौंगे माचिस की खाली डिब्बियों से बनाए जाते हैं। इसके बाद वो फ़ोन की तरह एक दूसरे से बात करते हैं। कभी टीन के छोटे डब्बों में छोटे सुराख कर दिए जाते हैं और फिर धागे से दोनों को जोड़ देते हैं। इससे आवाज़ को एक किनारे से दूसरे किनारे तक पहुँचाने में मदद मिलती है। टेलीफोन इसी उसूल पर आज से बहुत पहले बनाया गया था। इसकी ईजाद 1875 में ग्राहम बेल ने की थी। उस टेलीफोन में धात के तार का इस्तेमाल किया गया था। आप जगह-जगह खंभों पर तार खींचे हुए देखते हैं। उसी तार के ज़रिए आवाज़ एक जगह से दूसरी जगह पहुँचती है। टेलीफोन की मशीन पहले संदूक जैसी होती थी। धीरे-धीरे इस मशीन की बनावट बदलती गई। पहले बोलने और सुनने के लिए एक ही चौंगा इस्तेमाल होता था। बोलते वक्त उसे मुँह से लगाते थे और सुनते वक्त कान से। बाद में चौंगे को लंबा करके इसी में दो सुराख वाले खांचे बना दिए गए। एक गोल खांचा मुँह के पास और दूसरा खांचा कान के पास लगा लिया जाता था। आहिस्ता आहिस्ता टेलीफोन की दुनिया में बड़ी तब्दीलियाँ आती गईं।
सफ़ा नंबर इक्यासी।
Mobile Phone उसी पुराने टेलीफोन की नई शक्ल है। इसे पहली बार तकरीबन 1980 में अमेरिका में इस्तेमाल किया गया। अब तो इसमें किसी तरह के तार की ज़रूरत भी नहीं रह गई। आवाज़ को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाने का काम बिजली और मकनातीस यानी मैग्नेट से पैदा होने वाली लहरों से लिया जाने लगा। इस टेलीफोन को आप जहाँ चाहें ले जाएँ। इसी फ़ोन को Mobile Phone कहा जाता है। Mobile Phone से बात करने के अलावा और भी कई काम लिए जा सकते हैं। इससे पैगाम भी भेजा जाता है। उसे एसएमएस कहते हैं। इससे हिसाब किताब का काम लिया जा सकता है। आप मोबाइल पर अपनी पसंद के गीत और मौसीकी भी सुन सकते हैं और तरह-तरह के गेम भी खेल सकते हैं। अगर आपको सुबह सवेरे जागना है तो इसी में अलार्म भी लगा सकते हैं। अब तो कैमरे वाला मोबाइल भी आ गया है। जब चाहें, जहाँ चाहें तस्वीर खींच सकते हैं। रेलवे की टिकट की बुकिंग भी कराने में मदद ली जा सकती है। इस तरह Mobile Phone के बहुत से फ़ायदे हैं।
आज तिजारत करने वाले इससे बहुत से काम लेते हैं। तालिब इल्म अपने उस्ताद से कोई सवाल एसएमएस के ज़रिए पूछ सकता है। वो अपने इम्तिहान का नतीजा भी मालूम कर सकता है। ऐसा करने से वक्त और पैसे की बचत भी होती है। फ़ायदों के साथ साथ मोबाइल फ़ोन के नुकसानात भी हैं। हवाई जहाज़ और इलेक्ट्रॉनिक मशीनों के करीब इसे बंद रखने की हिदायत दी जाती है, चूँकि बर्क मकनातीसी लहरों का टकराव होता है। गाड़ी चलाते हुए भी कुछ लोग इसका इस्तेमाल करते हैं जो गलत है।
सफ़ा नंबर बयासी।
बात करते हुए फ़ोन को कान से ज़रा अलग ही रखना चाहिए। बहुत करीब रखने से कान के पर्दे खराब हो सकते हैं। इसे बाईं तरफ़ सीने के पास रखने के बजाय दाएँ तरफ़ रखा जाना चाहिए। डॉक्टरों का ख्याल है कि बाएँ तरफ़ सीने के पास रखने से दिल की बीमारी भी हो सकती है। मोबाइल फ़ोन रखने के कुछ आदाब भी होते हैं। जब आप क्लासरूम में किसी जलसे या इबादत गाह में हों तो इसे बंद करके रखना चाहिए।
मश्क, लफ्ज़ और मानी।
तब्दीली,
बदलाव।
उसूल,
असल की जमा, कायदा, बुनियादें, ढंग।
मकनातीस,
चुंबक।
पैगाम,
खबर, इत्तला, संदेश।
तरक्की याफ्ता,
तरक्की पाया हुआ।
टेक्नोलॉजी,
तकनीक, मैकेनिकी।
हैरत अंगेज।
हैरत में डालने वाला। सफ़ा नंबर तिरासी। गौर कीजिए।
टेलीफोन का सफ़र संदूक जितनी बड़ी मशीन से शुरू होकर हथेली में समा जाने वाली डिबिया तक पहुँच गया है।
साइंस की ईजादात की रफ्तार अब बहुत तेज़ हो गई है। उनसे हमारी ज़िंदगी के हर मैदान में बड़ी तब्दीलियाँ आई हैं। मोटर हो या रेल या हवाई जहाज़, इन सब की कारकर्दगी और रफ्तार में बहुत तरक्की हुई है। साइंस की ईजादात में से एक मोबाइल फ़ोन भी है। ये तार की मदद से काम करने वाले टेलीफोन की नई और ज़्यादा ताकतवर शक्ल है। मोबाइल फ़ोन ने हमारे लिए बहुत आसानियाँ पैदा कर दी हैं, लेकिन हमें उसके ख़राब असरात और गलत इस्तेमाल से बचना चाहिए। सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, टेलीफोन किसने और कब ईजाद किया?
दो, टेलीफोन और मोबाइल फ़ोन में क्या फ़र्क है?
तीन, मोबाइल फ़ोन से आप क्या क्या काम ले सकते हैं?
चार, मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने के क्या आदाब हैं? खाली जगहों को सही लफ्ज़ों से पुर कीजिए।
एक, ये चोंगे माचिस की खाली जगह डिब्बियों से बनाए जाते हैं।
दो, इसी तार के ज़रिए खाली जगह एक जगह से दूसरी जगह पहुंचती है।
तीन, Mobile Phone इसी खाली जगह टेलीफोन की नई शक्ल है।
सफ़ा नंबर चौरासी। चार, इससे हिसाब किताब का खाली जगह भी लिया जा सकता है।
पाँच, फायदों के साथ साथ Mobile Phone के खाली जगह भी हैं।
छः, Mobile Phone करीब रखने से कान के पर्दे खाली जगह हो सकते हैं। इमला दुरुस्त करके लिखिए।
सीन, वाव, रे, अलीफ, काफ, दो चश्मी है, सुराख।
बरकी, बे, रे, काफ, छोटी ये।
बड़ी है, दाल, अलीफ, छोटी ये, ते, हिदायत।
अलिफ मद आ, वाओ, अलिफ, जीम, आवाज़।
पे, बड़ी ये, गाफ, अलिफ, मीम, पैगाम।
तोए, रे, पे, दो चश्मी है, तरफ़।
सीन, बड़ी है, ते, सेहत।
स्वाद, नून, दाल, वाओ, काफ, संदूक। पढ़िए, समझिए और लिखिए।
क्लास में उस्ताद और बच्चों की बातें सुनिए। उस्ताद, मोहसिन, तुम कहाँ रहते हो? मोहसिन, जनाब, मैं जाकिर नगर में रहता हूँ। उस्ताद, और रेहाना तुम? रेहाना।
मैं शाहीन बाग में रहती हूँ।
इस बातचीत में उस्ताद बच्चों को तुम और हर बच्चा अपने आप को मैं कहता है। अकरम, जनाब ये क्या है? उस्ताद, ये मोर है। हामिद, और जनाब वो क्या है? उस्ताद, वो कंगारू है। मैं, तुम, ये और वो जैसे अल्फाज को ज़मीर कहते हैं।
सफ़ा नंबर पिचासी।
ज़मीर वो लफ्ज है जो किसी इस्म की जगह बोला जाए।
यहाँ तीन खाने दिए गए हैं, इस्म, ज़मीर और फेल। यहाँ दिए गए लफ्ज़ों को खानों के मुताबिक लिखिए। खेलना, वो, चोंगा, फ़ोन, सुनना, तुम, धागा, बोलना, उसे, मोबाइल, हम, लगाना, जोड़ना, इस, बनाना, माचिस, तार, आप, करना, मशीन, तुम्हारा, संदूक, भेजना, मेरा। यहाँ एक टेलीफोन, एक डॉक्टर और एक Mobile Phone की तस्वीर दी गई है। इन दी हुई तस्वीरों पर दो दो जुमले लिखिए। सफ़ा नंबर छियासी। यहाँ दो खाने दिए गए हैं। एक खाना वाहिद अल्फाज के लिए है और दूसरा खाना जमा अल्फाज के लिए है। दिए गए लफ्ज़ों को सही खानों के मुताबिक लिखिए। लफ्ज़ हैं नुकसान, ख़तरा, हिसाबात, तरफ़, इल्म, अतराफ़, उलूम, तस्वीर, हिसाब, नुकसानात, पैगामात, औक़ात, नुकसान, अदब, फ़वाइद, पैगाम, ख़तरात, आदाब, फ़ायदा, वक्त, तसावीर। बुलंद आवाज़ से पढ़िए और खुश ख़त लिखिए।
आवाज़, इस्तेमाल, संदूक, मकनातीस, पैगाम।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग, हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.